स्वागत है दोस्तों आप सभी का सुजस बुलेटिन में। तो दोस्तों आज 27 दिसंबर का राजस्थान का करंट अफेयर पढ़ेंगे राजस्थान सुजस पत्रिका से, और देखेंगे कि आज की सुजस के अंदर कौन-कौन से पॉइंट परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण थे। और मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहता हूं कि हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, वीडियो बनाते हैं, एकदम पीपीटी तैयार करते हैं, पीडीएफ आपको उपलब्ध करवा रहे हैं, और आप एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर सकते। तो आप अगर वीडियो को लाइक करेंगे हमें भी मोटिवेशन मिलेगा, आपके लिए जो मेहनत कर रहे हैं उसका फल भी हमें मिलेगा। हम ज़्यादा कुछ मांग नहीं रहे हैं, बस एक लाइक और एक सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं हमारे पहले पॉइंट के साथ, निर्यातक बनो मिशन, इंपॉर्टेंट है ये। तो निर्यातक बनो मिशन की शुरुआत कहाँ से हुई है? 29 जुलाई 2021 को राजस्थान में उद्योग मंत्री परसादी लाल मीणा के द्वारा निर्यातक बनो मिशन की शुरुआत की गई थी। तो इसके अंदर आपको एक तो इसकी जो डेट है वो इम्पोर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से, 29 जुलाई 2021 को शुरुआत किया गया निर्यातक बनो मिशन। और किसके द्वारा शुरुआत किया गया पूछे तो उद्योग मंत्री परसादी लाल मीणा के द्वारा। और वर्तमान में उद्योग मंत्री पूछे तो कौन है? शकुंतला रावत। पूछा भी गया है कि वर्तमान में उद्योग मंत्री कौन है, तो बोलना नहीं, शकुंतला रावत है। और वर्तमान में राजस्थान में कौन क्या है इसकी वीडियो आपको उपलब्ध करवाई गई है, तो चैनल में जाके वीडियो को देख सकते हैं, एकदम आसान शब्दों में आपको याद होगी। अब हमारे टॉपिक पे आते हैं कि निर्यातक बनो मिशन की शुरुआत कब की गई? 29 जुलाई 2021 को। और किसके द्वारा की गई? उद्योग मंत्री परसादी लाल मीणा के द्वारा। अब निर्यातक बनो मिशन से संबंधित कुछ पॉइंट देखते हैं। प्रमुख बिंदु, इस मिशन के तहत ऐसे व्यापारी एवं उत्पाद निर्माता को प्रोत्साहित किया जाएगा जो निर्यात के इच्छुक हैं और अपने उत्पाद को विदेशी बाजार तक पहुंचाना चाहते हैं। तो ये किन से संबंधित है कि कोई भी ऐसा व्यापारी है जो अपना उत्पाद निर्माण करना चाहता है या कोई उत्पाद निर्माता हुआ, उन सभी को प्रोत्साहित किया जाएगा कि वो अपना प्रोडक्ट है विदेशी बाजार के अंदर उपलब्ध करवाना चाहता है। तो इसका मुख्य उद्देश्य या मुख्य पॉइंट यही मान सकते हैं हम। और नेक्स्ट पॉइंट है इसका, उद्योग विभाग के द्वारा संचालित इस मिशन में निर्यात के इच्छुक उम्मीदवार को न केवल प्रशिक्षित किया जाएगा बल्कि निर्यात लाइसेंस प्राप्त करने में आने वाली सभी टेक्निकल प्रॉब्लम का समाधान कर उचित मार्गदर्शन दिया जाएगा। तो टेक्निकल प्रॉब्लम, तकनीकी जो परेशानी आएगी तो वो उसका समाधान कैसे होगा, वो सभी उद्योग विभाग के द्वारा सुनिश्चित किया जाएगा। तो आपको बस दो पॉइंट याद रखने हैं। निर्यातक बनो मिशन की शुरुआत कब से हुई? उनतीस जुलाई 2021 से। और किसके द्वारा? उद्योग मंत्री परसादी लाल मीणा के द्वारा। और मुख्य उद्देश्य क्या है कि राजस्थान के अंदर निर्यात को बढ़ावा देना है। मुख्य उद्देश्य कि कोई भी व्यापारी है और कोई भी उत्पाद निर्माता है वो अपना उन्हें प्रोत्साहित किया जाएगा और अपने जो प्रोडक्ट है वो विदेशी बाजार के अंदर पहुंचाया जाएगा उनके प्रोडक्ट को। और अंतिम पॉइंट है कि जो उद्योग विभाग द्वारा संचालित ये निर्यातक बनो मिशन है, इसमें जो इच्छुक होगा उम्मीदवार उसको तो प्रशिक्षित तो किया जाएगा जाएगा और साथ में जो उसके लाइसेंस लेने में जो आने वाली कठिनाई है उसका समाधान भी उद्योग विभाग के द्वारा किया जाएगा। ये दो पॉइंट आप रखो, याद रखो, चिन्ह रखो, लेकिन ये डेट और किसके द्वारा शुरुआत किया गया है ये कंफर्म याद रख लेना। और अगर चार ऑप्शन आए तो इनमें से आएंगे दो ऑप्शन, एक डेट का आएगा और किसके द्वारा शुरुआत किया गया है, एक मुख्य उद्देश्य है और एक ये उम्मीदवार को किस प्रकार सहायता करता है। इस तरह से चार पॉइंट पूछे जाएंगे कि असत्य कथन कौन सा है। अब नेक्स्ट है हमारी योजना मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना। काफ़ी बार आपको करवाई गई है और बार बार बोला गया इंपॉर्टेंट योजना है। तो 2019 से शुरू हुई थी ये योजना। अब हम पढ़ते हैं इसके पॉइंटों के माध्यम से। इसका उद्देश्य क्या है कि बेरोजगार दर को कम करने के लिए युवाओं को स्वरोजगार हेतु प्रोत्साहन करना। तो मुख्य उद्देश्य क्या है इस योजना का कि राजस्थान में काफ़ी लोग युवा बेरोजगार है और उन्हें जो बेरोजगार से स्वरोजगार के साधन उपलब्ध करवाया जाएगा। राजस्थान सरकार के द्वारा उन्हें पाँच परसेंट से लेकर आठ परसेंट की सब्सिडी तक ऋण उपलब्ध करवाया जाएगा, जिसके माध्यम से वह अपना उद्योग धंधा स्थापित कर सकते हैं। और सब्सिडी दर कितनी है? न्यूनतम पाँच से लेकर अधिकतम कितनी है? आठ परसेंट। सब्सिडी मतलब अनुदान। राजस्थान सरकार के द्वारा ऋण राशि पर अनुदान कितना दिया जाता है? पाँच परसेंट तो न्यूनतम है और अधिकतम कितना? आठ प्रतिशत। और मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना की शुरुआत पूछे तो सत्रह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को, याद रहेगा। एक तो उद्देश्य की बात करें तो कोई बेरोजगारी दर को कम करना है, कोई भी व्यक्ति अपना रोजगार स्वरोजगार उपलब्ध करवाया जाएगा, राजस्थान सरकार के माध्यम से उन्हें ऋण उपलब्ध करवाया जाएगा। ऋण पर सब्सिडी राजस्थान सरकार के द्वारा दी जाएगी और सब्सिडी दर पूछे तो न्यूनतम पाँच से अधिकतम आठ परसेंट सब्सिडी या अनुदान दिया जाएगा। और अब बात करूं मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना की शुरुआत की डेटिंग, तो सत्रह दिसंबर 2019 को यह योजना स्टार्ट की गई थी। अब देखते हैं अनुदान राशि किस तरह से किस प्रकार दी जाती है।
अधिकतम ऋण स्वरूप देखते हैं कि 25 लाख का लोन राशि तक ऋण लिया है किसी भी व्यक्ति ने तो उसे कितने परसेंट का अनुदान मिलेगा? आठ परसेंट का अनुदान दिया जाएगा। वहीं 25 लाख से 5 करोड़ रुपए की ऋण राशि लोन पे ली है तो उसे कितना? छः परसेंट का। और पाँच करोड़ से दस करोड़ रुपए का ऋण लिया है तो पाँच परसेंट का अनुदान दिया जाएगा। तो ये तीनों पॉइंट परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है, याद रहेंगे। तो एक बार मैं इस साइड आपको बता देता हूँ। तो कौन सी है मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना, ठीक है। शुरुआत पूछे तो, तो दिसंबर 2019 को योजना की शुरुआत किया गया और मुख्य उद्देश्य क्या है कि बेरोजगारी दर को कम करना, और इसमें राजस्थान सरकार के द्वारा कुछ ऋण राशि उपलब्ध करवाई जाएगी और उस पे ऋण पे अनुदान राशि कितनी है, सब्सिडी मतलब पाँच परसेंट से लेके आठ परसेंट की सब्सिडी दी जाती है। अब मैं बात करूं कि कोई भी व्यक्ति 25 लाख रुपए तक का लोन लेता है तो उसे पाँच परसेंट की सब्सिडी दी जाएगी और 25 से लेके 5 करोड़ तक का लेता है लोन तो उसे छः परसेंट की सब्सिडी दी जाएगी और 5 करोड़ से 10 करोड़ तक का लेता है तो उसे पाँच परसेंट की सब्सिडी दी जाएगी। सॉरी, ये पाँच परसेंट नहीं है, 25 लाख रुपए तक का लोन लेगा तो उसे आठ परसेंट की सब्सिडी दी जाएगी। तो याद रहेगा, 25 लाख पे आठ परसेंट और 25 से 5 करोड़ पर छः परसेंट और 5 से 10 करोड़ पर पाँच परसेंट का अनुदान दिया जाएगा राजस्थान सरकार के द्वारा। तो कौन सी योजना है? मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना। स्टार्टिंग डेट पूछे तो दिसंबर 2019 को और अनुदान राशि पूछे तो न्यूनतम पाँच है, अधिकतम आठ है। और 25 लाख पर कितना अनुदान दिया जाएगा राजस्थान सरकार के द्वारा? आठ परसेंट का, और 25 से 5 पर छः परसेंट का और 5 से 10 करोड़ पर पाँच परसेंट का अनुदान दिया जाएगा। तो इस योजना में आप कंफ्यूज नहीं होंगे, मैं पूरी एकदम समझा दी गई ये योजना। अब रोल बॉल प्रतियोगिता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रतियोगिता है। एक परसेंट आने वाली भर्ती परीक्षा के अंदर इससे छपने की पूरी संभावना रहेगी। अब पढ़ें कि पंद्रहवीं राष्ट्रीय सब जूनियर बालक एवं बालिका रोल बॉल प्रतियोगिता, तो ये कौन से नंबर की है? पंद्रहवीं है। तो इसके अंदर सब जूनियर का मतलब हुआ कि चौदह वर्ष से कम आयु के बालक बालिकाएं इसके अंदर भाग लेंगी, याद रखना। तो चौदह वर्ष से कम आयु के बालक बालिकाओं के लिए यह प्रतियोगिता आयोजन करवाई गई है। तो कौन सी है? पंद्रहवीं राष्ट्रीय सब जूनियर बालक एवं बालिका रोल बॉल प्रतियोगिता। और इसका आयोजन कब से कब तक है? सत्ताईस से लेके तीस दिसंबर 2022 तक।
डेट याद रखना 27 से लेकर 30 है। और इसका जो आयोजन है वो कहाँ पे किया जाएगा? सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर के अंदर। और राजस्थान रोल बॉल संघ के अध्यक्ष कौन है? मनोहर कांत। ये नोट लगा के लिखा गया है, याद रखना इसे। राजस्थान रोल बॉल संघ के अध्यक्ष कौन है? मनोहर कांत। और पंद्रहवीं राष्ट्रीय सब जूनियर रोल बॉल प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ पे? सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर के अंदर। और कब से? 27 से लेकर 30 दिसंबर तक। इस प्रतियोगिता में 14 वर्ष से कम आयु के खिलाड़ी भाग लेंगे, ये आपको बता दिया गया है। बालकों की 21 व बालिकाओं की 18 टीमों में कुल 500 से अधिक खिलाड़ी हिस्सा लेंगे इसके अंदर। तो बालकों की कितनी टीमें हैं? 21 और बालिकाओं की है 18 टीमें। तो एकदम छोटा सा पॉइंट है, याद रहेगा। रोल बॉल प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ पे हो रहा है? सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर के अंदर। और ये कौन से नंबर की है? तो पंद्रहवीं राष्ट्रीय सब जूनियर बालक बालिकाएं रोल प्रतियोगिता है। और इसका आयोजन डेट पूछे तो 27 से लेकर 30 दिसंबर तक है। और राजस्थान रोल बॉल संघ के अध्यक्ष कौन है? मनोहर कांता। और इसमें भाग लेने वाले खिलाड़ियों की आयु कितनी होगी? 14 वर्ष से कम, जिसमें बालकों की 21 टीम और बालिकाओं की 18 टीम हिस्सा लेगी। याद रहेगा ये एकदम पॉइंट। अब क्वेश्चन है, क्वेश्चन से पहले एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं पूरी सुजस का। तो आज की सुजस तो छोटी है और इंपॉर्टेंट भी है। निर्यातक बनो मिशन की शुरुआत उनतीस जुलाई 2021 को किसके द्वारा? उद्योग मंत्री परसादी लाल मीणा के द्वारा। वर्तमान में उद्योग मंत्री कौन है? शकुंतला रावत। अब इस योजना से प्रमुख बिंदु देखें तो ऐसे व्यापारी एवं उत्पाद निर्माताओं को प्रोत्साहित किया जाएगा जो निर्यात में इच्छुक है कि राजस्थान में निर्यात को बढ़ावा देने के लिए निर्यातक बनो मिशन की शुरुआत की गई है। और इसमें जो निर्यातक के इच्छुक उम्मीदवार होगा उसे प्रशिक्षित तो किया जाएगा, साथ में जो लाइसेंस में आने वाली टेक्निकल प्रॉब्लम है उसका समाधान भी उद्योग विभाग के द्वारा किया जाएगा। तो छोटी सी योजना है, एक तो डेट याद रखना उनतीस जुलाई 2021 और किसके द्वारा? उद्योग मंत्री परसादी लाल मीणा। और मुख्य उद्देश्य राजस्थान में निर्यात को बढ़ावा देना। अब दूसरी योजना थी मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना। उद्देश्य है कि बेरोजगारी दर को कम करने के लिए युवाओं को स्वरोजगार हेतु प्रोत्साहित करना। और इसमें अनुदान राशि पूछे तो पाँच से लेकर आठ परसेंट है और शुरू पूछे तो सत्रह दिसंबर 2019 को योजना शुरू की गई थी। ये ऋण राशि इंपॉर्टेंट है, आपको बार बार बोल रहा हूँ। अगर कोई 25 लाख का लोन लेता है तो उसे आठ परसेंट की सब्सिडी और 25 से 5 करोड़ रुपए का लेता है तो उसे छः परसेंट की सब्सिडी और 5 से 10 करोड़ का लेता है तो पाँच परसेंट की सब्सिडी दी जाएगी। और योजना की शुरुआत दिसंबर 2019 के अंदर।
अब रोल बॉल प्रतियोगिता है तो कौन सी है? पंद्रहवीं राष्ट्रीय सब जूनियर बालक बालिका रोल बॉल प्रतियोगिता है जो 27 से 30 दिसंबर कहाँ पे होगी? सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर जिले के अंदर। और राजस्थान रोल बॉल संघ के अध्यक्ष कौन है? मनोहर कांत। और इस प्रतियोगिता में 14 वर्ष से कम आयु के खिलाड़ी हिस्सा लेंगे, जिसमें बालकों की 21 और बालिकाओं की 18 टीम भाग लेगी। तो दोस्तों ये आज की सुजस थी और आज के जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वो आपको आप पढ़ेंगे। और मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ, जिन बच्चों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हमें भी मोटिवेशन मिले, और वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। अब बात करते हैं आज के पहले क्वेश्चन की। राजस्थान में नई राजस्थान निवेश प्रोत्साहन योजना रिप्स कब लागू की गई? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट रिप्स का पूरा नाम भी पूछा गया है परीक्षा के अंदर, फर्स्ट ग्रेड के अंदर, और पूछा गया था कि रिप्स का पूरा क्या नाम है, राजस्थान निवेश प्रोत्साहन योजना। तो नई निवेश प्रोत्साहन योजना कब लागू की गई? तो नई पूछ रहा है, सबसे पहले 2019 के अंदर लागू की गई थी, और नई पूछे तो 2022 को नई राजस्थान निवेश प्रोत्साहन योजना लागू की गई थी। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। तो दिसंबर 2019 में पहली, और ये इन्वेस्ट राजस्थान समिट के दौरान नई राजस्थान निवेश प्रोत्साहन योजना लागू की गई थी। और इन्वेस्ट समिट प्रोग्राम कब हुआ था? 7 से 8 अक्टूबर, और हुआ कहाँ पे था? जयपुर में। इसके दौरान यह घोषणा कर दी गई कि, कि नई राजस्थान निवेश प्रोत्साहन योजना लागू होगी, जो कब की गई? 2022 के अंदर। याद रहेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भूलना मत। और ये क्वेश्चन तो बार बार परीक्षा के अंदर पूछा जा रहा है, पिछले साल भी पूछा गया था और इस बार 2nd Grade में भी पूछा गया है कि 18वीं राष्ट्रीय स्काउट गाइड जम्बूरी का आयोजन कब किया जाएगा। डेट पूछे तो आप बता देना, 4 से 10, 10 से 15, 1 से 5 या पच-, 20 से 25 जनवरी। तो 4 से लेकर 10 जनवरी 2023 तक 18वीं राष्ट्रीय स्काउट गाइड जम्बूरी का आयोजन किया जाएगा। कहाँ पे? रोहट ग्राम पाली के अंदर। तो रोहट ग्राम पंचायत पाली के अंदर इसका आयोजन किया जाएगा। इंपॉर्टेंट है ये रोहट ग्राम। तो कहाँ पे होगा? 18वीं राष्ट्रीय स्काउट गाइड जम्बूरी का आयोजन रोहट ग्राम पाली के अंदर, और कब से कब तक है? 4 से लेके 10 जनवरी 2023 तक इसका आयोजन किया जाएगा। ये जो प्रश्न करवा रहा हूँ वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हर भर्ती परीक्षा के अंदर पूछे गए हैं और आने वाले परीक्षा के अंदर पूछे जाने की पूरी संभावना रहेगी। और ये प्रश्न भी आज की सुजस पत्रिका के हैं और इस पे तो 100% लगा ही लेना, आने वाली भर्ती परीक्षा के अंदर ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। देश की पहली, ये पूरा इंडिया आ गया कि भारत की पहली महिला मुस्लिम फाइटर पायलट कौन बनी है? तो भारत की पहली महिला मुस्लिम फाइटर सानिया मिर्जा, रेहाना रियाज चिश्ती या रेखा या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मैं बात करूं देश की पहली महिला मुस्लिम फाइटर की, तो वो कौन है? सानिया मिर्जा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। और रेहाना रियाज चिश्ती कौन है? राजस्थान महिला संघ की अध्यक्ष। और रेखा शर्मा है केंद्र में महिला संघ की अध्यक्ष। तो आपको बस इस सानिया मिर्जा का नाम याद रखना है। तो एक तो टेबल टेनिस वाली सानिया मिर्जा हो गई और एक ये सॉरी टेनिस वाली और एक ये हो गई मुस्लिम फाइटर पायलट कौन बनी है? सानिया मिर्जा। दोनों अलग अलग है, याद रखना। और ये क्वेश्चन आने वाली भर्ती परीक्षा के अंदर आपको देखने को जरूर मिलेगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट है, नेपाल के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? ये क्वेश्चन भी आपको आने वाली भर्ती परीक्षा में देखने को मिलेगा। पुष्प कमल दाहाल, शेर बहादुर, सूर्या बहादुर थापा या लोकेंद्र बहादुर। तो नेपाल के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं ये आपको बताना है। और इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स के अंदर दोगे तो ज़्यादा बेहतर लगेगा हमें भी, क्योंकि ये सब आपको पता है और कमेंट करोगे जिससे हमें भी मोटिवेशन मिलेगा। तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स के अंदर दे देना। और इस वीडियो की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम पे उपलब्ध करवा दी जाएगी। धन्यवाद दोस्तों। और जिन बच्चों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।